रहिमन पानी राखिये बिन पानी सब सून कि अरे पगली रहिमन पानी राखिये बिन पानी सब सून तुम अपना खोल कर रखो I am coming सून रोज उगत सुराज दर्द केगो कहानी लिख देला कि दोस्तो रोज उगत सुराज दर्द केगो कहानी लिख देला एक बात कहीं पोईसा खातिर लोग ती दुनिया में अरे हमार जाने मन बीच रहिया में हमरा के छोर गई लू हो कि बीच रहिया में हमरा के छोर गई लू हो ए जाने मन ए छीनरो तू ता बदल गई लू हो दोस्तो अर्च किया गोर फर्माना मैंने अपने साली से कहा जब देखा तेरा सोने सा बदन देखने लगे मकमल मेरे आँख कि जब देखा तेरे सोने सा बदन देखने लगे मकमल मेरे आँख छुना चहा जब हमने साली को हाई चुपके से आ गई मेरी सास ये बेपना हुष्ण यू सादिकी से सर्माए चिराग बुजादो कहीं आग न लग जाए दोस्तो गौर फड़माना अर्च किया है कि जिस मैं कैसी लगती हूँ लड़की ने पूछा अपने जान से एक बात बता देता हूँ दोस्तो कि आने वाली पिढी आचल का सुख ना पाएगी जिस पहने वाली लड़किया मा का आचल कहान दोस्तो दिल की हसरत जुबा पर आने लगी कि दिल की हसरत जुबा पर आने लगी मेरी गर्फ्रेंड साली का मला पसंद खाने लगी घर नया हो तो वह सजा रहता है कि घर नया हो तो वह सजा रहता है आज कल की छोकरियों के छाती पर भुट्टा रहे या नहीं रहे पर चेहरे पर एसकॉर्प जरूर लगा रहता है दीपा लड़कों के लिए एक्षाई हो जाए किस किये तो होट लाल दारू पिये तो दिल लाल पक्रे गए तो पीठ लाल और अगर बज गए ना तो जी ओ मेरे लाल वाँ भाई वाँ एक लड़की अपनी बॉइफिन से पूछती है कि अगर मेरी शादी कही और हो जाए तो तुम क्या करोगे लड़का उसे जवाब देता है कि मैं तुमें भूल जाओंगा इस बात को सुनकर लड़की मूफ लाकर बैठ जाती है तो लड़का उसे समझाते हुए कहता है कि तू ही सोच पगली जब तू गहनों से लटी होगी तेरी चारू तरब तेरी फैमली और दोस्तों से तू गिरी हुई होगी और मैं इस तरह शरब की नशी में तुझे गालिया दे रहा होगा अपने दोस्तों से कह रहा होंगा कि तुम किसी से प्यार मत करना लड़की पेवफा होती है इस बात को सुनकर लड़की की आखों में आसो आ जाती है और वो कहती है कि हमारी कहानी यहीं खतम हो जाएगी तो लड़का उसे कहता है कि नहीं एक रात जब तेरी लड़ाई तेरी हस्बिन से हो चुकी होगी और मेरी लड़ाई मेरी वाइप से हो चुकी होगी तब हम दोनों एक दूसरे के बारे में सोच रहे होंगे जब सारा जहा सो रहा होगा तब हम दोनों रो रहे होंगे कैसी लगी कहानी? कॉमेंट में जरूर बताना दीपा एक सची कहानी सुना दो एक चिरिया एक गुलाब से प्यार करती थी लेकिन गुलाब ने कहा कि जब तक मैं लाल नहीं होता तब तक मुझे प्यार नहीं होगा तो चिरिया ने उसी गुलाब की काटो पर लेग गई और लहू लुहार हो गई और उस लहू से गुलाब लाल हो गया और गुलाब ने कहा कि हाँ मुझे तुम से प्यार है लेकिन तब तक चिरिया मर चुकी थी आज कल की रिस्तू में भी यही हाल है जिसे जितना important दो वो उतना ही लापड़वा होता है बात अगर दिल पे लगी हो तो इस वीडियो की